MERI TUTI HUI ZINDAGI, मेरी टूटी हुई और बिखरी हुई ज़िंदगी का डे वन है। हाँ, ऑफिशियली तो डे वन ही है, बट अनऑफिशियली तो साढ़े चार साल से जी ही रहे हैं। ना कुछ समझ आ रहा है कि क्यों जी रहे हैं और जी भी क्यों रहे हैं, नहीं जीना, बट फिर भी लाइफ है, जीना तो पड़ेगा। सुबह सुबह उठना, अपने आप को मनाना इस टूटी हुई ज़िंदगी में। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मैंने ऐसा क्यों कहा है तो इस वीडियो में पूरे बने रहना, आपको आगे आगे समझ में आ जाएगा। और अगर आप लोग मेरी जीवन से जुड़ना चाहते हैं, मेरी जीवन शैली से, तो सब्सक्राइब कर लो मेरा चैनल और you can support me and you can also motivate me, क्योंकि मैं बहुत कई बारी चीज़ों में उलझ जाता हूँ because मेरा कोई नहीं है इस धरती पे। हाँ, कुछ फ्रेंड्स हैं और वो फ्रेंड्स फ्रेंड्स ही होते हैं, you know, उनकी जगह अलग होती है, अपनों की जगह अलग होती है। और मेरा सब कुछ चार साल पहले सब कुछ पीछे छूट गया, बट कुछ नहीं कर सकते इसमें भी ऊपर वाले की जो मर्ज़ी है, जैसे वो हमें चलाना चाहता है, मैं ऊपर वाले की मर्ज़ी समझ कर ही जीता आ रहा हूँ। तो सुबह उठा हूँ मैं, बिस्तर वगैरह बनाया है मैंने, ऑफिस से ऑफ पर हूँ मैं, और रात का खाना मेरा बचा हुआ था जिसे मैं गर्म कर रहा था। और मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में मैंने कुछ खास खाया नहीं एंड मैंने बनाया ही नहीं। खाया तो मैंने खास है because I have this घेवर, और घेवर ये दो तीन दिन पहले मैं लेकर आया था। कभी कभार खा लेता हूँ मॉर्निंग में, अभी जैसे कुछ बनाने का मन नहीं है बट मीठा खाने का मन है तो मैंने खा लिया। हाँ, ब्रेकफास्ट में मैं ऐसे कुछ स्पेशल नहीं बनाया है मैंने, वो भी मैंने कुछ टाइम पहले से बनाना छोड़ दिया। जब उम्मीद ख़त्म हो जाती है तो ऐसा कुछ होता है, तो मैंने छोड़ दिया। पहले बनाता था ब्रेकफास्ट, डेली बनाता था, अब तो कभी कभार लगता है मैं ब्रेकफास्ट बनाता हूँ। और ये मेरे स्वीट राइस थे जो मैंने बनाए थे, red red and orange colour के राइस जो स्वीट थे, और मैंने काफ़ी मेहनत से बनाए थे। ब्रेकफास्ट में मैंने कुछ खास नहीं, सिर्फ एक ब्रेड, एक नहीं एक्चुअली दो, दो ब्रेड को टोस्ट किया है एंड टोस्ट करके यह बटर के साथ मैं उस पर बस वन साइड स्प्रेड करूँगा न्यूटेला एंड बटर वाला नहीं बट जैम वाला, जैम और peanut, peanut butter, yes peanut butter. और उससे पहले मैं ये चावल टेस्ट करूँगा। ये चावल एक तरह से ये स्वीट डिश है जो मैंने बनाई थी। वैसे आज मैं ऑफिस से ऑफ पर हूँ, मेरा सैटरडे संडे ऑफ रहता है, बट फिर भी मुझे ऐसा कुछ ख़ास नहीं लगता। मेरे days off and day work में मेरे कुछ ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। मेरे कहने को मैं लोगों के बीच घिरा होता हूँ बट फिर भी मेरा कोई नहीं है। इसीलिए कहा मैंने कि ये मेरी टूटी और बिखरी ज़िंदगी है, क्योंकि कोई राह नहीं है, कहाँ जाना है कुछ पता नहीं है, और जी क्यों रहा रहा हूँ ये भी पता नहीं है, पर फिर भी जीते जा रहे हैं। मुझे लगता है काफ़ी लोगों का आज के टाइम में ऐसे ही है कि गो विद the flow, सब लोग इन्हीं एक चीज़ को पकड़ के चलते हैं कि ठीक है, जैसा हो रहा है। जब उनके हालात में या उनके हाथ में वो चीज़ें नहीं रहती हैं तो वो डिसाइड करते हैं कि ठीक है, it's okay, go with the flow, चलते हैं जैसी कट रही है। तो उसी तरीके से थोड़ा बहुत ब्रेकफास्ट करके मैंने बनाया था अपने बालों के लिए ये कोई हेयर ऑयल या फिर hair remedy for hair loss. और काफ़ी चीज़ें इसमें मतलब मैंने ऐड की थी। और टूटी हुई ज़िंदगी में मेरा एक पार्ट मेरे बालों का भी है, because मेरे बालों ने भी मुझे बहुत बहुत ज़्यादा परेशान किया हुआ है। तीन साल से ये भी टूट रहे हैं लगातार, कोई वो नहीं है, रियायत नहीं है मेरे बालों में। इनको जोड़ने के लिए भी मैंने काफ़ी स्ट्रगल किया है कि मेरे बाल ना टूटें या अब तो कोई रेमेडी मेरे बालों में काम कर जाए कि मेरे बाल पहले जैसे हो जाएं, बट ऐसा नहीं हो रहा है। और ऐसे ही मैं अपनी लाइफ को भी ट्रैक पर लाने की कोशिश कर रहा हूँ, बट मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ हो सकता है अब। या फिर सबसे ज़्यादा एक है लोनलीनेस शायद मेरी लाइफ में। हाँ, मैं बहुत अकेला हूँ क्योंकि कोई नहीं है मेरा, बट फिर भी मैं रोना नहीं चाहता हूँ यहाँ पे इस स्टेज पे बिल्कुल भी। और अगर आप लोग चाहो तो मेरा साथ दे सकते हो, मेरे साथ जुड़ सकते हो। तो मैंने यहाँ पे अपने हेयर्स में मसाज किया है आज, क्योंकि सैटरडे संडे ऑफ पर हूँ। आज मैं अच्छे से ऑयलिंग करूँगा, मसाज करूँगा। मेरा हेयर काफ़ी ज़्यादा डर्टी हो रहे थे, बहुत ज़्यादा गंदे फील हो रहे थे एंड मेरे स्कैल्प जो है वो बहुत ज़्यादा पैची पैची सी है, फ्लेकी फ्लेकी सी है, तो इस वजह से। और ये देख लो मेरे बाल, मैं नहा कर तो आया था और अब तो और दुख होता है मुझे मेरे बालों को देख के कि मेरे सिर पे ऐसा लगता है कि बाल तो है ही नहीं। ये देख लो, बस एक इतने से बाल खोल कर गिरे हैं नीचे, वो भी अब इनको मैं क्या सुखाऊं। बस ये देखने में पतले लग रहे हैं, जब ये सूख जाएंगे तो थोड़े से भारी लगेंगे because मेरे बाल का टेक्सचर ही मोटे वाला है इस वजह से। बट फिर भी नहीं कर सकते कुछ, ये रुक ही नहीं रहे हैं, टूटते ही जा रहे हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट मैंने रात को भिगाए थे, मैं सुबह तो खाना भूल गया, बट जब मैं शार लेकर आया तो मैंने उनको खा लिया, ये बादाम एंड कुछ अखरोट। और मैं धूप में धूप में भी बैठ गया थोड़ा सा कि वो शायद मुझे विटामिन डी मिल जाए, और मैं बहुत खुश रहने की कोशिश करता हूँ। और अगर आप लोग मुझसे जुड़ जाओगे तो शायद मेरे को एक ट्रैक मिल जाएगा, या फिर मेरी ज़िंदगी में मुझे लगेगा कि हाँ शायद कोई आ गया है, तो मैं सारी चीज़ें कंसिस्टेंट रख पाऊँगा अपनी लाइफ में। थोड़े से मैंने कान साफ़ किया, मैं वापस अपने रूम में आ गया मेरे बालों को सुखाने के लिए कि ये सूख जाएं। बट ये देख लो, फेस इतना बड़ा है मेरा, बट बाल ये ऐसे कर्ल्स ही रहते हैं। और मेरे बाल अभी स्ट्रेट हैं because मैंने स्ट्रेट किए हैं। मेरे बालों का टेक्सचर वही था जो अभी कर्ल्स दिखाए थे, बिल्कुल भी मैनेजेबल नहीं होते हैं। और ये मेरा कॉम्पैक्ट भी टूट गया ऊपर से नीचे गिर के।
बट इसको मैंने किस इसकी वो रैपर था एंड मैंने उससे काफ़ी जेंटली उठा के इसमें डाल तो दिया है। यही है मेरी टूटी हुई ज़िंदगी में सब कुछ टूटता रहता है, कभी मेरी लाइफ, कभी मेरे सपने और मेरे अपने और मेरे सामान, मेरे बाल, सब कुछ टूट रहा है मेरी ज़िंदगी में। कुछ ऐसा लग नहीं रहा है कि अब कुछ बचेगा या फिर इन सब चीज़ों का मतलब क्या है, कहाँ जाके ख़त्म होंगी ये चीज़ें, कुछ समझ नहीं आ रहा है मुझे। मैंने इसको डस्ट डस्ट वगैरह, अब ये फेस पाउडर, कॉम्पैक्ट पाउडर जितना भी ज़मीन पे गिरा हुआ था, इसको मैंने एक गीले टिश्यू पेपर से जो है वाइप ऑफ कर दिया। और ये मेरे बाल, इनसे भी बहुत दुखी हूँ मैं, बट मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। दो चार दिन पहले कुछ कपड़े धो के डाले थे रात को ऑफिस से आके, और वही मैंने जो है सुखा भी दिए दो तीन दिन। और दो तीन दिन उनको तय लगा के मैंने अपनी अलमीरा में भी नहीं रखे, सीधा उनको बाहर टेबल पे ही रखे रहे। तो सोचा आज छुट्टी पर हूँ तो मैं इनको वापस से रख ही देता हूँ। तो ये सारे कपड़े मिक्स हैं, तय लगाए थे मैंने, तो अब मैं इनको वापस से सेपरेट सेपरेट करके जहाँ जहाँ जो रखना होगा मैं उसको रख दूँगा। अब रात हो चुकी है, बट रात में भी मैं ऐसा कुछ खाना पीना पसंद नहीं करता हूँ, because I am मुझे ना टी पसंद है ना कॉफ़ी पसंद है, मुझे बस जूसेस पसंद है। बट वो भी मैं बाहर जाने के दुख से वजह से या लेकर नहीं आता हूँ या कुछ भी कह सकते हो। मैं एक बार घर में आ जाता हूँ, वापस नहीं जाता हूँ बाहर। तो आजकल मुझे छींक भी बहुत ज़्यादा आ रही है, सुबह से दो बार छींक मुझे आ चुकी है। थक चुका था तो मैं पानी ही पी लेता हूँ, क्योंकि जूसेस नहीं रख सकता, मेरे घर में फ्रिज नहीं है, और मेरे घर में फ्रिज होता तो मैं जूसेस वगैरह रखता भी। कभी फ्रिज लेंगे इन फ्यूचर, कभी अगर मैं ले पाया तो। बट खाना बना लेता हूँ मैं। और अब खाना मैं मैं बनाऊँगा दाल। मैं ज़्यादातर दाल बनाता हूँ क्योंकि मेरे पास ऑप्शन नहीं है। मुझे चीज़ें अपनी मम्मी के हाथ की पसंद आया करती थी, सारी चीज़ें मैं खा लेता था, टिंडी तोरी हर चीज़, ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जो वो बनाए और मैं नहीं खाता था। टेस्टी भी लगती थी, मुझे खा लेता था। बट मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, तो मेरे मेरी ज़्यादातर गुज़र दाल रोटी चावल यही खाकर होती है। और मैं तीन चार दिन लगातार भी दाल चावल खा चुका हूँ, ऐसे ही गुजार देता हूँ मैं अपनी ज़िंदगी। और फ्रिज इसलिए नहीं है क्योंकि मैंने अभी ख़रीदा भी नहीं है और शायद मेरा इतना बजट भी नहीं है। फ्रिज होता तो उसमें मैं कुछ फ्रेश सब्जियाँ ला कर रख सकता था, जो मेरा जब दिल करता मैं उनको बना लेता, बट ऐसा भी नहीं हो रहा है क्योंकि फ्रिज नहीं है। तो मैं इसीलिए ज़्यादातर दाल चावल प्रीफर करता हूँ। दाल घर में रखी होती है ना, वो ख़राब होती है विदाउट फ्रिज, और जब मर्ज़ी जब दिल करे बना के खा लो। तो यही कुछ मेरी रेसिपी है दाल वाल बनाने की, क्या रेसिपी मैं शेयर करूँगा। और ये जो मशीन है, ये जो चॉपर है, ये भी मेरा ख़राब हो गया था। मैं इसको कल ही ठीक करवा के लाया हूँ मार्केट से, पचास रुपये लिया इसको, इसका धागा बनाने के लिए। बट अब मैं खाना बना लूँगा।
और अकेले खाकर सो जाऊँगा। यही है मेरी दिनचर्या और यही था मेरा आज का Vlog मेरी टूटी हुई ज़िंदगी का। सो, खाना तो मैं बना लूँगा और तुम मुझे खाते हुए देखोगे क्या करोगे। ऐसा ना हो मैं अपने आप को रोक नहीं पाऊँगा खाना खाते हुए। और तुम लोग शायद तुम लोग तो से मुझे अकेले खाता हुआ नहीं देखा जाएगा। इसलिए मैं अभी जाता हूँ, आज के लिए मैं इतना ही रखूँगा क्योंकि अब मुझसे भी नहीं हो रहा है। तो आज के लिए मैं इसको यहीं फिनिश कर दूँगा। आप लोग मुझे खाना खाते हुए देख भी नहीं पाओगे। मैं अकेले कई बार बहुत टूट कर खाना खाता हूँ या फिर नहीं खाऊँगा। मैं कई बार ऐसा भी होता है कि मैं खाना बना ही लेता हूँ बट खाता नहीं हूँ। ऐसा कई बार हो चुका है मेरे साथ। बट फिर भी मैं कोशिश करूँगा, मैं खा ही लेता हूँ क्योंकि कई बार ये भी सोचता हूँ कि जब कोई है ही नहीं तो मैं फिर खा ही लेता हूँ और भूखा भी किसके लिए रहूँगा या मैं गुस्सा भी किससे होऊँगा। फिर भी अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा है तो थैंक यू सो मच अगर आपने देख लिया है तो और एक कमेंट करके बताना ज़रूर कैसा लगा या कैसा नहीं लगा। और अगर आप मुझे कुछ आइडियाज़ देना चाहते हो या फिर आप मुझे मोटिवेट करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आपके पास ऐसा कुछ भी लगता है कि शीतल तुम ये गलत कर रही हो, ऐसा नहीं करना, तो आप वो मुझे वो भी बता सकते हो। खैर मैं चलता हूँ, बाय बाय, टाटा, मैं आपसे फिर मिलूँगा। टिल देन स्टे हैप्पी. आप सबका सब कोई है, मेरा कोई नहीं है, इसलिए आप अपना ख्याल रखना। Bye bye guys, love you.